स्वागत आप सभी का स्पेर पड़र डॉटिंग पर इस स्ट्डियो में आपको देखने को मिलने वाला है हमारे पास जो कि मिक्सर ग्यांडर की मोटर है मोटर का रेड बताऊंगा साथी इसकी कॉलिटी बताऊंगा और मेरे पास से आपको किस कॉलिटी का प्रोड़क मिलने वाला है वो बताऊंगा देखिए हमारे पास आपको जोब प्रोड़क मिलेंगा वो एकदम कॉलिटिवर प्रोड़क मिलेंगा पहली बात तो मैं आपको क्लियर बता देता हूँ मेरे पास दिल्ली जैसे या फिर किसी भी लोकल कमपनी जैसे घटिया माल में बेशता नहीं हम अगर बेचेंगे उसमें आपको ब्रेंड इट मिलेंगा जिस तरह से लक्षमी याक्ष्मी अब को डेडिंटी का मोटर मिलने वाला है अब ये देखिए यह जो मोटर यदि अब हम्हां करते हैं इसमें को 100% बैमनेयम वाला आपको ब्रैक ei गिऄगी एटभ अदर मेंतर यो वह अफ्वाइल उन्सीस अच्छी तरह केसे रहेंगी और उससे भी बढ़िया बात की आपको इसमें जो आर्मीचर मिलता है वह आपको एकदम CRC कोर वाला वित कॉपर रिवाडिंग वाला जो है अर्मीचर मिलता है ठीक है इस कारण से मोटर का जो है आप अगर अपने तरब सी जो लोकल मोटर रहती है उसका वेट करके देखे एक बार मैं ग्यारेंटी देता हूँ कि मेरे तरब जो यह मोटर है ना देड़ इंची और दो आप से उपरी रिच करती है और जो इसकी कॉलिटे जो होती है वो हेवी रेता है इस कारण से इस मोटर का आपको पावर जो है सबसे ज़ मिलनेवाला है 2 इंची में कभी कभी क्या होता है हम 30 मोटर लगाते हैं लेकिन उसमें पावर महता है के इसको आपको लक्षमी कंपणी का ओरीजनल ओरीजनल ओरी मोटर भीचते हैं उसमें आपको यह देखें सील लगी देंगी यह उसके टेप लगी है उसके साथ आपका उसका QR कोड भी रगा रहता है इसमें देखें प्राइज नौसोर रुपे प्राइज है देडिल इंची की मोटर में आपको 1000 वाट की पाउर मिल जाएंगी यह मैं आपको जिन्वनी बता रहा हो कि क्योंकि हम इसको यूज करते हैं लगा कर भी देते हमें पता है अब अगर यह जो मार्केट में जाते हैं दिल्ली जैसे या फिर किसी भी लोकल कंपनिस ले तो वह क्या करते हैं आप घटिया माल बेचने में इंट्रेस्टेट है या फिर आपको सस्ता माल बेचना है तो आप खुश है वह माल बेचिए अगर आपको अपना ग्रहक जोड़ना है अगर अपने ग्रहक को अच्छा माल प्रोवाइट करना है आप ग्रहक को बताईए ना आपके पास लोकल भी र को बताता हूँ 90% customer अच्छी quality को ही prefer करते हैं ठीक है क्या होता है इतनी बड़ी चीज बदलने वक्त 102 रुपे को कोई नहीं देख था अच्छी चीजी लगाते हैं इस बिजनेस में क्या होता है होता है जो wholesaler रहता है या फिर रिटेलर रहता है वो सबसे घटिया माल लाता है कई से wholesaler के साथ मिलकर 380-400 वाला माल लाता है फिर क्या करता है कस्टमर को बता कर बेच से 800-900 रुबे की ठीक है 800 की तो बेची लिता है वह 700 की तो बेची देंगा वह मैं बोलता हूँ कि आप 600 की मोटर लाइए ना उसको बेची 800 में कस्टमर तो कुछ इस तरह से हम बिजनेस करते हैं अभी आपका मुझे पता नहीं आप किस तरह से करते हैं अगर आपको पहली बात तो अगर लोकल मोटर चाहिए तो मेरे पास है नहीं सौरी हम आपको डिल देंगे अच्छी मोटर की जिस कस्टमर को ब्रैंडेड और अच्छी में की टेप सील लगी रहेंगी इसकी प्राइस आपको मेरे पास गिरेंगी 600 रुपे की ठीक है 600 रुपे की मिलेंगी और एक बदा दाता लोकल मार्केट में अगर जाते है को चारसो औंसी साढ़े चारसो में आपको यह मोटर मिल जाती है लोकल ब्रैंड की देड़ सु यह देखे कुछ इस तरह से पैकिंग रहेंगी इसकी अगर वाटेज की बात करें इसकी तो आपको यह 600 वाट की मिलती है फ्रॉपर तरीके से 600 वाट की नहीं रहती है ज्यादा वाटेज इसमें आते हैं ठीक है आपको स्री कंपनी की हेवी कॉलेट में में इसका भी वजन आप नॉर्मल मोटर से कंपेर करेंगे तो ज्यादा गिरेंगा और अगर इसी में आप लोकल मोटर लेते हैं तो वह आपको गिरेंगी 580 या फिर 620 रुपय में आपको यह मोटर मिल जाती है तो वेबसेट में जो आप यह खरीदने जाएंगे तो आपको नंबर वन कॉलिटी वाला ही माल मिलेंगा ठीक है अभी आपकी इच्छा है आपको लोकल खरीदना है ब्रेंड खरीदने मेरे पास आपको जो मिलेंगा वो ब्रेंडेड माल मिलेंगा अगर आप यह माल खरीदने में इंट्रेस्टेट है तो वीडियो की लिंक में आपको विपशेट की जो है लिंक दी गई है आप उस लिंक पर जाकर इस मोटर को खरीच सकते है एक और बता दर जादो यह 600 की है यह 720 रुबी की दोनों का प्रा होती है तो आपको यह रिप्लेस करके मिलेंगे नई मोटर मिलेंगी लाने ले जाने का खर्चा आपके तरफ रहेंगा ठीक है तो ठीक है दोस्तों इस यूडिन में इतना ही मिलते ही इस तरह को उस ने उडियों साथ तरह के लिए धन्यमाद